अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि windows 10 की अपडेट को कैसे बंद किया जा सकता है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने सबसे पहले स्टार्ट विंडो में आना है, यहाँ आपने सर्च करना है सर्विस, तो इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने W का बटन प्रेस करना है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ देखो विंडो अपडेट रनिंग में है, यहाँ पे आपने डबल क्लिक करना है। इसको डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने इसे स्टॉप कर देना है। स्टॉप करने के बाद यहाँ पे मैनुअल ओपन करने के बाद आपने यहाँ से इसे डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद अप्लाई, और अप्लाई के बाद आपने इसे ओके कर देना है। तो देखिए यहाँ पे आपकी विंडो डिसेबल हो चुकी है। और आपने सबसे पहले स्टार्ट विंडो में आना है, यहाँ पे सर्च gpedit.msc इस पे क्लिक करना है। उसके बाद Administrative template window component, उसके बाद आपने स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे विंडो अपडेट इस पे क्लिक करना है। उसके बाद Configure automatic update, open and disable, apply and OK. So window के फीचर अब ऑटोमेटिक अपडेट होने वाले अब बंद हो गए हैं। यहाँ पे लिखना है रिगार्डेड। रिगार्डेड लिखने के बाद इसे रजिस्टर एडिटर यस करना है। उसके बाद आपने लोकल मशीन, उसके बाद and then software and then policy, Microsoft and then window and then window update and then Microsoft and window, new key, window update and press enter and new key AU and enter and right click new 32-bit value no auto update and enter and open, change the value is 1 and then OK, enter and open, change the value is 1 and then OK.